यमनगर के हुड़ा सेक्टर 17 स्थित LIC कारेले के स्टोंग रूम से 40 लाग रुपे गायब हो गई हाला कि कैश काउंटर का ताला भी नहीं तूटा और यहाँ बचे हुई मिले महस 2 लाग रुपे फिलाग पुलिस मोके की जाच कर करमचारियों से भी पूछ ताज कर रही है यमनगर के हुड़ा सेक्टर 17 स्थित LIC कारेले में उस समय हल चल मच गई जब स्टोंग रूम से कैश लेने के लिए बैंक करमचारी पहुँचे लेकिन कैश काउंटर में पड़े हुए 12 लाग रुपे में से 2 लाग रुपे ही स्टोंग रूम के अंदर पड़े हुए मिले बता दे कि 17 नमबर को यहाँ कैश गिन कर रखा गया था और छुट्टी होने एक कारण बैंक में भी यह कैश जमा नहीं करवाय गया लेकिन आज जब बैंक करमचारी कैश लेने के लिए यहां पहुँचे तो उन्हें जमा करने के लिए महस दो लाग रुपे ही नजर आया 40 लाग रुपे गायब होने पर तुरंत इस मामली की सूचना पुलिस को दी गई वही सूचना मिलते ही पुलिस के आलादिकारी मोके पर पहुँच गई और रुपे गायब होने की पूश्ताज करने लग गई बताया जा रहा है कि यहाए कैस जहां पर रखा जाता है उसकी चार चाबियां होती है जो कि चारों अलग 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 रमचारियों के पास होती है और चारों ही व्यक्तिमों के पर मौजूद थे जिनसे पुलिस पूश्टाज करने में लगी हुई है वही पुलिस का रहले में लगे हुए सिसीटी फुटेज को भी खंगालने में लगी हुई है लेकिन सवाल उठता है जब दिन रात यहां पर पैरा भी होता है तो ऐसे मेधी जोरी से कैसे 40 लाग रुपे गायब कैसे हो गई मताईगे पाइस कैसारे करें तो तो फिसे ने रुपी खि integrating अजब गईए पूरी करने कना कि प्लिस वाले इ सबनावले कि पर घ्र कारे मारे फीज प्लिस वाले इसको चोरी नहीं कह सकते बैंक बैंगर साब ने एक कंप्लेंड दिये हमारे पास इसके अंदर उन्होंने बताया कि शुक्रवार को इनका लास्ट परकिंग डे था है लाइसी के ऑफिस का यहां स्टारा में ऑफिस है इनका उसमें इनका तकरीबन वैलिसलाग रुपे के अबी तो यह उन्होंने दिखा उसके अंदर कैश नहीं था जिसमें 2,000,00 रुपे बता रही है अभी तो फिलाले में यही कंप्लेंड दी है मेंडेर सामने के भी कैशियर ने कैश रखा था लेकिन आज हमने आके देखाया तो उसके अंदर कैश नहीं है दो लख रुपर र जो पाल जो पुटिए झासार है? जो पुटिए झासा कोचिनी